हलो गाइस वेलकम तो डीजी ग्लोबल सलूशन यूटूब चैनल में आप सभी का सौगत है अगर आप अपने वर्टप्रेश वेबसाइट पे फ्री का SSL सर्टिफिकेट सेट अप करना चाहते हैं यह सारी चीजे मैं आज आपको बहुत डीटेल में एक्स्प्रेइन करूँगा अगर आप पहली बार हमारे यूटूब चैनल पे आएं तो पीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा सो गाइज हमें स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपके पास अगर कोई वर्डप्रेस की वेबसाइट है सपोर्ट जैसे हमारे पास यहां पर वर्डप्रेस की वेबसाइट है और जब अगर किसी वेबसाइट में SSL सर्टिफिकेट नहीं लगा रहता है तो आपको पर कोई कस्कमर या विजिटर आता है उसको एक अच्छा इंप्रेशन नहीं बढ़ता अगर कस्कमर जब भी देखता है कि किसी वेबसाइट पर नौट सिक्क्यूर है दैन वो इस नौट गुड फर यूर वेबसाइट तो इसलिए आपको अपनी वेबसाइट पर फिर्स्ट कर देता हूं जब भी आप यहां पर ओपन करेंगे यह देखें आपकी वेबसाइट कनेक्शन सेक्यूर तो यह आपके वेबसाइट के लिए सबसे अच्छा इंप्रेशन परता है किसी विस्टर या किसी भी जब भी आपके वेबसाइट पर कोई विस्टर आता है तो इसके कि आप फ्री में SSL certificate कैसे setup करेंगे क्योंकि अगर आप paid buy करना चाहते हैं तो बहुत से कंपनिया जैसे good ID हो गया big rock हो गया Scala हो गई जहां से आप SSL certificate buy कर सकते हैं अगर आप free में setup करना चाहते हैं यह सारी चीजे detail में आपको explain करो सबसे पहले आपको free SSL certificate लेने के लिए आपको एक website है जिसका नाम है cloudfair.com मैं फिर से login कर देता हूं cloudfair.com करके इस website को आपको open करना पड़ेगा इसके through हम लोग अपनी website में free SSL certificate यूज करेंगे जैसे आप यूज करेंगे यहां पर log अगर आपने पहली बार अगर यहां पर sign up कर रहे हैं तो आपको यहां पर sign up पर click करना पड़ेगा simply आपको अपने email address and password set up करके email पर आपको verification email आएगे वहां पर confirm करेंगे आपका account cloudfair.com से verified हो जाएगा so यहां पर मैं अपनी email verified कर चुका हूं so मैं यहां पर use करता हूं और यहां पर मैं login कर देता हूं cloudfair पर login हमने कर चुका हूं देखे जैसे आप अपना account set up करेंगे यहां पर verification email आएगी और आपको अपना email verified करना पड़ेगा then उसके बाद यहां पर सबसे पहले आपको आपना पड़ेगा add site जो आप अपनी website का यहां पर इस फॉर्म में जैसे अगर आपकी website digitalwarancy.com तो simply आपको digitalwarancy.com उचब करना पड़ेगा so यहां पर आप अपनी website से पहले यह सारी चीजे आप यहां से remove करेंगे digitalsoftwarancy.im और यहां पर आपको करना पड़ेगा add a site अब गाइस जैसे आपके पास add a site आएगा अब यहां पर cloud fair के option आते हैं अब आपको कौन सा select करना पड़ेगा क्योंकि अभी हमने बात कि हमें free का setup करना है तो हम यहां पर free वाले option में करेंगे confirm करेंगे आपके बात यहां ग्लाउड जो होते हैं इनको को सारे को और करना पड़ेगा अगर कोई cloud tava a मपर साल को कि शच rough समूंब आपको यहां करना पड़ेगा अब जैसे आप confirm करेंगे अब आपके पास यहाँ पर नेम सर्वर आपके पास अब इस नेम सर्वर को आपको चेंज करना पड़ेगा डैन आपके डोमेन पर SSL certificate अप्रूब होगा तो अब आपने जहां से भी अपनी website अगर आपने डोमेन बाई किया होगा अब तो आपको वहां पर लॉग इन करना पड़ेगा सपोज मैंने और गोडेडी से बॉप आइक है तो मुझे गोडेडी में सबसे पहले यहां पर साइण अप करना पड़ेगा अब यहां पर अपने और भूडेडी के बाउन में लोग इन कर लेता हूं कि करेंगे सबसे पहले आपको अपने प्रोडक्ट में जाना है और आपको अपने डॉमेन पर जाना आपने जो सा जोन सा भी डॉमेन आपने वाई किया होगा वह आपको सलेक्ट करना पढ़ेगा इस तो यह सारे लिकॉर्ड अपियर होगे अब आपको सबसे पहले नेम सरवर पे चलना है यहाँ पर आपको simple change घूक करना है अब जैसे आप change पर click करेंगे अब यहाँ पे आपको click करना पड़ेगा enter my own name server advance अब यहाँ पे आपको click करने के बाद जो भी आपको यहाँ पर name server मिला है उसको आपको replace करना पड़ेगा अब यह आपको यहाँ पर copy करना पड़ेगा अपने क्लाउट फेल्ट से और यहां पर आपको अपने यहां पर पेस्ट करना पड़ेगा सिंप्ली कि आज मैंने दोनों नेम सर्वर यहां पर पेस्ट कर दिया अब हमें यहां पर सेव करना है अब जैसे आप यहां पर सेव कर देंगे तैन उसके बाद आपको अपने क्लाउट फेर एकाउंट में लॉगिन करना पड़ेगा यहां पर हमने आगए और यहां आने के बाद, अब यहां पर हमें done and check name server पर क्लिक करना है, अब जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे, अब यहां पर आपके पास option आएंगे, सबसे पहले यहां आपको full फुल पर क्लिक करना पड़ेगा, that means आपको अपने website के सारे pages, सारे web pages पर fully certificate चीए, तो आपको य option आता है, यह बहुत important है, आपको यहां पर always use HTTPS, मतलब आपको अपनी website में हमेशा SSL certificate चाहिए, तो यहां पर आपको on पर क्लिक करना पड़ेगा, और यहां पर आपको करना पड़ेगा, done, अब जैसे guys आप करते हैं, यह आपकी website में SSL certificate यहां पर अप्रूब हो जाता है, हाँ, अब यह आपकी website में थोड़ा सा time लगेगा, maybe hour, two hour, या 24 hour, within 24 hour में आपकी website पर SSL certificate अप्रूब हो जाता है, So guys, इस process के थूँ आप अपनी WordPress की website में फ्री में SSL certificate लगा सकते हैं, जो कि बहुत easy way है, जो मैंने explain किया, And guys, hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपको कुछ भी चीजे से related आपको पूसना है, आप हमें comment box में आप पूस सकते हैं, And guys, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, प्लीज वीडियो को लाइक कर लीजेगा, चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा, ताकि मैं ऐसी आपको नए नए वीडियो का अपडेट देता हूँ, So thank you so much guys for watching this videos.